नमस्कार दोस्तों, स्टडी विथ MASTI चैनल पर आप सभी लोग का स्वागत है। और <clears throat> जैसा कि आप सभी लोग जान रहे हैं कि 3 अक्टूबर को यूपी लोक सेवा आयोग द्वारा स्टाफ नर्स का परीक्षा कराया गया है। और इसमें दोस्तों <clears throat> सबको दे, देख लेना चाहिए, जो, जो भी विद्यार्थी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, चाहे यूपी, यूपी से रिलेटेड या किसी भी अदर एग्जाम के। देखिए पेपर देखना आपके एग्जाम का एक हिस्सा होता है। जो भी प्रश्न किसी परीक्षा में पूछे जाते हैं वो महत्वपूर्ण होते हैं। तो इसमें दोस्तों मैं आपको बता दूं कि स्पेशली इसमें जीएस, हिंदी और साइंस के बहुत अच्छे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो खास तौर से UP PCS, RO ARO, UP lower भी जो लोग देने जा रहे हैं वो सभी लोग देख लें, ठीक है ना। बहुत अच्छे प्रश्न पूछे गए। देखिए पहली, पहली, पहला ही प्रश्न कैसा पूछा गया, क्या पूछा गया है। With reference to PM Kusum scheme objective which of the statement are correct. तो पीएम कुसुम जो योजना थी दोस्तों, इसको प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2019 में लॉन्च किया था। और इसका उद्देश्य ये था कि <clears throat> जो डीजल, डीजल और केरोसिन और इलेक्ट्रिसिटी खासतौर से पर जो माने आधारित पंपिंग सेट हैं किसानों के, उसको ख़त्म करना था। ख़त्म करने का मतलब कि जहाँ पर डीजल और केरोसिन इन सब का प्रयोग करते हुए पंपिंग सेट चलाए जा रहे हैं दोस्तों, उसको माने <clears throat> बाई सोलर ये रिप्लेस करना था। तो देखिए क्या कह रहा है पहला statement, increase the farmers income by providing reliable source of irrigation and de dieselising the farm sector. Farm sector में जो डीजल का प्रयोग हो रहा है उसको उपयोग को ख़त्म करना था दोस्तों। अब दूसरा देखिए तो ये सही है, ये जो है पहला जो सही है, मैं देख करके पहले से आंसर टिक कर लिया हूँ बढ़िया से ताकि आपको बता सके। और क्वेश्चन 170 क्वेश्चन है, छत्री अठारह, एक सौ अस्सी मिनट। अगर एक क्वेश्चन पर एक मिनट लिया जाएगा तो ए-, एक तीन घंटे लगेंगे, लेकिन इतना नहीं लिया जाएगा, जहाँ ज़रूरत है वहाँ पर ही एक्सप्लेनेशन दिया जाएगा। देखिए पहला क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए आपको एक्सप्लेनेशन दिया जा रहा है। अब क्या कह रहा है कि removing, removing farmers dependence on diesel and kerosene and linking pump, pumping sets to solar energy, ठीक है ना। तो ये दोनों सही है दोस्तों, तो इसलिए यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सी करेक्ट होगा, ठीक है ना। ये 2000 तो अब पीएम कुसुम ये और किसी एग्जाम में पूछा हुआ था, तो ये दूसरी बार पूछा गया पीएम कुसुम, तो ये महत्वपूर्ण स्कीम है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों।
अब देखिए, ये देखिए <clears throat> दूसरा क्वेश्चन पूछा नीरज चोपड़ा जी। तो नीरज चोपड़ा जी आप जानते हैं कि जावलिन थ्रो में भाला फेंक खूब चला था, ये गोल्ड जीत करके लाए थे टोक्यो ओलंपिक में, ठीक है ना। इसको बहुत एक्सप्लेनेशन करने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर तीन का रहा दोस्तों कि consider the following which of the above are weedicide, खरपतवार नाशी कौन है, ठीक है ना। तो देखिए दोस्तों इसमें जो चारों दिए हैं ऑप्शन, एट्राजाइन, बुटाक्लोर और पैराक्वाट और <clears throat> एलाकोर, ये चारों जो दोस्तों वीडिसाइड हैं, ठीक है ना, ये याद करने वाली चीज़ है। तो <clears throat> एट्राजाइन, बुटाक्लोर, पैराक्वाट, पैराक्वाट और एंड एटा एलाक्लोर। अब मेरे प्रोनाउंसिएशन में दिक्कत होगा तो उससे आप मन न लीजिएगा, आप लोग देख लीजिएगा इसको प्रोनाउंसिएशन, ठीक है ना। ये चारों वीडिसाइड है दोस्तों, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए ये चौथा नंबर क्वेश्चन जो दोस्तों हिस्ट्री से क्वेश्चन है, ठीक है ना, इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में सजाना है। तो गांधी इरविन पैक्ट जो आप इसमें ये देखेंगे कि कैबिनेट मिशन सबसे लास्ट में आता है उन्नीस सौ छियालीस में, तो सबसे लास्ट में कौन सा है, देखिए दो केवल एक जगह दिया हुआ है, दो केवल एक जगह दिया हुआ है, इस प्रकार से आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, और सब मैं लिख दिया हूँ। गांधी इरविन उन्नीस सौ इकतीस और जलियांवाला बाग नरसंहार जो हुआ था मासेकर नाइनटीन नाइनटीन में हुआ था, और क्विट इंडिया मूवमेंट जो हुआ था दोस्तों नाइनटीन फोर्टी टू में हुआ था। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच भी बहुत अच्छा प्रश्न है। इसमें यह है कि consider the following events and arrange these in correct chronological order. Appointment of drafting committee, Indian constitution was passed, date of execution of Indian constitution, constitution assembly first में। तो देखिए पहले कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली पहली बार मिली, पहली बार मिली तो चौथा ही होगा, तो इसलिए ये दोनों क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे, ठीक है ना दोस्तों। जब पहली बार मिली उसी समय ड्राफ्टिंग कमेटी प्रारूप समिति का निर्धारण हुआ, जिसकी जिस प्रारूप समिति के अध्यक्ष जो थे दोस्तों डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे। तो पहले के चौथे के बाद पहला हो गया। उसके बाद दोस्तों इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जब बन गया तो इसको पास किया गया, पास किया गया, उसके बाद एग्जीक्यूट किया गया। तो इस प्रकार से दोस्तों आपका क्या होगा, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। चलिए आगे चलते हैं। अब ये देखिए क्वेश्चन नंबर छः में जो पूछा है ये स्टाफ नर्स वाले लोग से नहीं पूछा जाना चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि ये कठिन प्रश्न है और ये वो लोग सेक्स रेशियो ये सब इतना रटते रहेंगे तो कैसे काम चलेगा। वैसे उनके हिसाब से ये कठिन प्रश्न पूछा गया है जीएस में।
ये खास तौर से U P P C S R O R O ये सब अपना झलक दे रहा है कि भैया मैं इसी तरह से आने वाला हूँ, ठीक है ना। नहीं तो इस प्रकार के क्वेश्चन नर्सिंग स्टाफ से नहीं पूछा जाना चाहिए, उस नर्सिंग स्टाफ से साइंस के क्वेश्चन अच्छे पूछिए। तो देखिए उत्तर प्रदेश का सेक्स रेशियो दोस्तों 912 है, ये सही है। बिहार का 918 ये भी सही है। वेस्ट बंगाल का 950 सही है, लेकिन महाराष्ट्र का दोस्तों 900 नहीं है, 900 से ऊपर है, ठीक है ना, ये इनकरेक्ट है। तो इस प्रकार से आपका आंसर क्या हो जाएगा, बी आंसर हो जाएगा। अब देखिए ये गणित का क्वेश्चन है, इसमें क्या करिए दोस्तों कि आप दोनों तरफ पहले दो ऐड कर दीजिए, दोनों तरफ दो ऐड कर दीजिए तो ये हो जाएगा 121 और ये हो जाएगा दोस्तों x square plus one by x square का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर, ठीक है ना। तो होल स्क्वायर इधर हटाएंगे तो 121 ये होल स्क्वायर हो गया और इधर हो गया 121, तो ये स्क्वायर हटाएंगे तो फिर ये 11 हो जाएगा। मैं इसको यहाँ पर हटा दिया। अब देखिए इसमें आप क्या करिए कि फिर माइनस दो ऐड कर दीजिए, माइनस दो कर दीजिए दोनों तरफ, ये हो जाएगा x minus one by x का होल स्क्वायर और इधर हो जाएगा नौ हो जाएगा, तो फिर ये क्या करेगा, तीन कर देगा, x minus one by x बराबर तीन हो जाएगा। अब देखिए क्यू कर दीजिए, ए का क्यू प्लस बी का क्यू कर दीजिए, तो करते हैं इसको। देखिए जब क्यू करेंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों A cube minus B cube minus three A B बराबर ट्वेंटी सेवन, नौ का क्यूब करेंगे तो ट्वेंटी सेवन हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, A cube minus B cube minus three A B, कोष्ट में ब्रैकेट में आता है दोस्तों ए माइनस बी, तो ब्रैकेट में तीन हो जाएगा, तो तीन तीन नौ, तो सत्ताईस प्लस नौ कितना हो जाएगा दोस्तों, सत्ताईस प्लस नौ हो जाएगा आपका छत्तीस। ऑप्शन डी आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि A plus B, A minus B का होल क्यूब कैसे होता है, A cube minus B cube minus three A B कोष्ट में ए माइनस बी, ये होता है, ठीक है ना। चलिए इतना बहुत हो गया, आ, मैं आपको आंसर की बता रहा हूँ, इसका एक्सप्लेनेशन बहुत अंदर से जाकर करने में बहुत समय लग जाएगा। 130 क्वेश्चन, 170 क्वेश्चन है। अब देखिए दोस्तों किम्बरले प्लेटू के बारे में पूछा था, तो किम्बरले प्लेटू जो है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है ना, किम्बरले प्लेटू ऑस्ट्रेलिया में है। अब चलिए इसको देखते हैं, नॉट करेक्टली मैच्ड, कौन सा नॉट करेक्टली मैच्ड है ये आपको बताना है। एसिड प्रेजेंट इन विनेगार, तो इसमें एसिटिक एसिड होता है, ये करेक्ट है। अब देखिए कंपाउंड्स प्रेजेंट इन बोन्स, हड्डियों में दोस्तों कैल्शियम फास्फेट पाया जाता है, ये भी सही है, ठीक है ना। हड्डियों में कैल्शियम फास्फेट पाया जाता है, ये भी सही है। Acid present in gastric juice juices, तो आपके पेट में जानते हैं ना कि एचसीएल पाया जाता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, एचसीएल हो गया, तो ये भी सही है। लेकिन सोरिंग ऑफ मिल्क ये नाइट्रिक एसिड से तनिक भी संबंध है इसका, ठीक है ना दोस्तों। सोरिंग ऑफ मिल्क में ये होता है, मिल्क का वाला प्रोटीन जो होता है, दूध दूध से दही बनना, तो ये सी नहीं होगा दोस्तों, ठीक है ना। विनेगार में एसिटिक एसिड, हड्डी में दोस्तों कैल्शियम फास्फेट और गैस्ट्रिक जूस जूस एचसीएल हो गया। नाइट्रिक एसिड ये दूध वाला नहीं होता है। अब देखिए यंग बंगाल जो मूवमेंट था दोस्तों, जब ये चला था उस समय, तो ये चलाया गया था दोस्तों हेनरी विवियन डेरोजियो के द्वारा। हेनरी विवियन डेरोजियो, बंगाल दोस्तों बहुत समय से जागृत राज्य रहा है, ठीक है ना। जो पहले वहाँ के मूवमेंट और वहाँ के आप देखेंगे भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष को पढ़ेंगे तो वहाँ के बहुत लोग पार्टिसिपेट किए। अब देखिए which of the following pair is not correctly matched, तो उत्तर प्रदेश स्पेशल से भी प्रश्न पूछा जाने लगा यूपी स्पेशल में, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश के प्रश्न पत्रों में ऐसा देखा जा रहा है कि बहुत सारे राज्य जो है अपने यहाँ निवास वाला कंसेप्ट लगा रहे हैं कि भाई हमारे यहाँ निवास के लोग के भर सकते हैं, जैसे मध्य प्रदेश उत्तराखंड कर रहा है। और इसके आगे जो है छदम छलावा कर रहे हैं कि अपने स्टेट के क्वेश्चन जैसे राजस्थान हो गया, बिहार भी बहुत ज़्यादा पूछे पूछने लगा, मध्य प्रदेश भी है, तो <clears throat> ये अपने स्टेट के क्वेश्चन इतना पूछ देते हैं कि आउट ऑफ स्टेट वाले बाहर ही हो जाते हैं, ठीक है ना। तो कम से कम उत्तर प्रदेश को भी मान ली कि निवास न लगाए तो ये तो करना ही चाहिए कि उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रश्न पूछे, ताकि उत्तर प्रदेश के जो विद्यार्थी हैं उनको एडवांटेज रहे। अब देखिए नौचंदी मेला जो है दोस्तों ये मेरठ में है, करेक्ट है, ठीक है ना। नौचंदी मेला मेरठ में लगता है। गाजी मियाँ मेला, गाजी मियाँ का मेला बहराइच में है, ठीक है ना। गाजी मियाँ का मेला भी बहराइच में सही है। बटेश्वर मेला जो दोस्तों ये आगरा में, ये भी सही है। लेकिन गोविंद साहब का मेला जो दोस्तों ये अंबेडकर नगर में लगता है, अंबेडकर नगर में, ठीक ना। ये मैं यहाँ पर लिखा भी हूँ, तो यही आपका इनकरेक्ट है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है ना, डी। यहाँ पर ए कर लेते हैं।
चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। Uttar Pradesh startup fund was launched on twentieth May two thousand twenty, ठीक है ना दोस्तों। तो ये डेढ़ साल पहले का प्रश्न पूछा है। तो देखिए दोस्तों यूपी स्पेशल क्या होता है कि यूपी स्पेशल मैंने ऐसा तो बहुत नहीं है कि बहुत ज़्यादा है, तो आपको यूपी स्पेशल दो तीन साल का पढ़ लेना चाहिए, ठीक है ना। स्टार्टअप फंड 2020 में शुरू किया गया था। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए इसको मिलान करना है दोस्तों। पिट्सबर्ग जो है इसमें देखिए ऑप्शन सी करेक्ट है, मैं मिलान करके रखा हूँ। पिट्सबर्ग जो है दोस्तों लोहा इस्पात, आयरन एंड स्टील। और उसके बाद देखिए मैनचेस्टर जो आप जानते हैं कि सूती वस्त्रों के लिए जाना जाता है। और हवाना जो है, ठीक ना, हवाना जो है दोस्तों ये <clears throat> सिगार के लिए जाना जाता है। और लेनिनग्राद जो रसिया में है ये पोत शिप बिल्डिंग। तो इस प्रकार से आपका ऑप्शन सी करेक्ट होगा, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी वाला। अब देखिए यहाँ पर भी पूछा हुआ है, ठीक है ना दोस्तों। तो <clears throat> ये पूछ रहा है कि Indian grassland and fodder research institute, ये झांसी में है, ये मस्ट है, आपको नॉट करेक्टली बताना है, ठीक ना। और Indian institute of pulse, pulse वाला भी दोस्तों कानपुर में है, ये भी सही है। और Indian institute of sugar cane research ये लखनऊ में है दोस्तों, ठीक है ना। Indian institute of sugar cane research ये लखनऊ में है। अब देखिए नेशनल शुगर केन इंस्टीट्यूट जो दोस्तों मेरठ में जो दे रहा है, तो मेरठ में तो कतई नहीं है, एकदम नहीं है मेरठ में। लेकिन हमको ये डाउट है कि कानपुर में है कि नहीं है, ठीक है ना, ये डाउट है, ठीक है ना। लेकिन आप कानपुर को निन्यानवे परसेंट मान सकते हैं, बाकी का जो है आप लोग ये कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि नेशनल शुगर केन इंस्टीट्यूट कहाँ पर है। आपका आंसर तो हंड्रेड परसेंट करेक्ट है कि ये यही होगा, लेकिन ये कहाँ पर है आप हमको बताएंगे। Indian institute of sugar cane research तो लखनऊ में है, लेकिन नेशनल देख रहे हैं शुगर केन दोनों जगह है, लेकिन यहाँ पर इंडियन है, यहाँ पर नेशनल है। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए उज्ज्वला योजना का दूसरा चरण, अभी मोदी जी आए थे अगस्त 2021 में, देखिए बता रहे हैं उज्ज्वला योजना का दूसरा चरण जो दोस्तों महोबा से शुरू हुआ है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। अब देखिए in the world viticulture, horticulture, sericulture are well developed in, तो मेडिटेरानियन जो सी होता है जो दोस्तों उसके आसपास जो है ये सब जो अंगूर की खेती, बागवानी और <clears throat> कोष कीट पालन, इन सब का वहाँ पर होता है, कीट रेशम कीट पालन, तो ये वहाँ पर ये चीज़ अच्छे से विकसित है। तो मेडिटेरानियन रीजन आपका आंसर हो जाएगा। Which one of the following plant is called doctor of home, ठीक है ना। घर का डॉक्टर किसको कहा जाता है? तो आंवला को कहा जाता है दोस्तों। आंवला खाएंगे तो बहुत सारी चीज़ों में काम करता है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अब देखिए, which one of the following cities of Uttar Pradesh host the mango food festival. तो देखिए दोस्तों, उत्तर प्रदेश में बहुत सारे, अ, इस प्रकार के माने फेस्टिवल मनाए गए हैं। तो मैंगो हुआ, मैंगो वाला हुआ था, ये हो गया, अ, लखनऊ में। इसी प्रकार से जैसे काला नमक चावल सिद्धार्थनगर में हुआ था, काला नमक चावल फेस्टिवल सिद्धार्थनगर में। अब देखिए क्या कर रहा है, in which year English was made the medium of instruction in India. तो ये मैकाले साहब का है, ठीक है ना। मैकाले साहब 1835 में इंग्लिश को मीडियम बना दिए शिक्षा का। बी करेक्ट होगा। अब देखिए ये क्या कह रहा है, vertex O of the square O A B C is situated at the centre of the circle, ठीक ना। If arc A C, A C को कह रहा है कि 3 pi, then the perimeter of the square is. तो आपको पेरीमीटर बताना है, स्क्वायर का पेरीमीटर, ठीक है ना। ये ओ ए बी सी जो क्या है दोस्तों, एक स्क्वायर है, यहाँ पर लिखा हुआ है। तो <clears throat> टू पाई आर का मतलब होता है दोस्तों, ये पूरा हो गया, टू पाई आर हो गया 360 डिग्री, और 360 डिग्री का मतलब टू पाई, टू पाई पर इतना हो गया तो एक पर कितना हो जाएगा, आर्क को इसको निकालिए। If arc A C is 3 pi then the perimeter of the square is, ठीक है ना। तो <clears throat> आर कितना हो गया दोस्तों, एक हो गया। आर बराबर अगर एक कर लिया जाए तो if the arc A C is 3 pi then the perimeter of the square, ठीक है ना। चलिए दोस्तों, तो इसको जो है मैं आपको कमेंट बॉक्स में बता दूंगा, ठीक है ना। इसको मैं कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन नंबर 20 के आंसर बता दूंगा, आप लोग भी देखेंगे। और <clears throat> चलिए, energy of the sun is produced by, तो सूर्य में ऊर्जा जो होती है दोस्तों नाभिकीय संलयन के कारण होती है, न्यूक्लियर फ्यूजन, फ्यूजन, फ्यूजन और फ्यूजन में बहुत कंसेप्ट हो जाते हैं दोस्तों, तो फ्यूजन होगा, फ्यूजन संलयन, ऑप्शन ए आपका यहाँ पर करेक्ट, करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं। देखिए, on fifth August 2021 Ebrahim Raisi was sworn in as the new president of which of the following country. तो इब्राहिम रईसी दोस्तों बने ईरान के प्र-, प्रेसिडेंट बने, ईरान के, ठीक है ना, ईरान के ये प्रेसिडेंट बने हैं। तो यहाँ पर आपका डी आंसर हो जाएगा।
Under which one of the following articles of the Indian Constitution President is bound to act in accordance with advice of Council of Minister. President Council of Minister ऐसा कहा गया है 74(1 में, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, 74(1। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। तो ये देखिए ये, ये भी मैथ का क्वेश्चन है। ये हो जाएगा तीन पर पावर तीन, तीन पर पावर तीन हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा बताइए, ये हो जाना चाहिए तीन तिहाई नौ, नौ तिरी सत्ताईस, सत्ताईस तिहाई इक्यासी, तीन तिहाई नौ, नौ तिरी सत्ताईस, सत्ताईस तिहाई इक्यासी, और इक्यासी तिहा एक और आ जाएगा, तो ये हो जाएगा तीन पर पावर पाँच, ठीक है ना। तो यहाँ से ये कह रहा कि यक्स माइनस वाई बराबर क्या हो जाएगा, यक्स माइनस वाई बराबर ये तीन हो जाएगा, और यक्स प्लस वाई बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, पाँच हो जाएगा। तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये दोनों वाई वाई कट जाएगा, टू यक्स बराबर क्या हो जाएगा और पाँच तीन आठ हो जाएगा, तो यक्स बराबर चार आपका आंसर होगा दोस्तों, ठीक है ना। ऑप्शन डी सी करेक्ट होगा, इसको सी करेक्ट होगा, देख लेंगे। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए क्या कह रहा है, With reference to the removal of member of Union Public Service Commission, which of the following statement is are correct? तो कौन सा करेक्ट है, आपको करेक्ट बताना है। तो इसमें देखिए दोस्तों क्या कह रहा है, बहुत बढ़िया प्रश्न है। The a member of Union Public Service Commission may be removed from his his office by the order of President on the ground of misbehaviour, ठीक है ना, ग्राउंड ऑफ मिसबिहेवियर ये करेक्ट है। Such removal of a member of Union Public Service Commission requires a reference to made by the President to Supreme Court for inquiry. ऐसा सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश से इंक्वायरी कराएंगे राष्ट्रपति साहब in accordance with prescribed procedure and receipt of it report on such reference. तो ये भी सही है दोस्तों, ठीक है ना। उस पर अगर मिसबिहेवियर प्रूफ हो जाएगा तभी ऐसा करेंगे, तो इसमें दोनों करेक्ट है। ऑप्शन सी आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब देखिए कृषक समृद्धि आयोग वाज एस्टेब्लिश्ड इन उत्तर प्रदेश। तो देखिए ये 2017 का पूछ लिया, ठीक ना। कृषक समृद्धि आयोग जो है दोस्तों ये बहुत काम तो नहीं किया है, तो ये 2017 में उत्तर प्रदेश में बनाया गया था। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा।
चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए ये इतिहास का प्रश्न है और मैं आपको कह रहा था कि ऐसे प्रश्न नर्सिंग से नहीं पूछा जाना चाहिए, ठीक है ना, नर्सिंग के विद्यार्थियों से नहीं पूछा जाना चाहिए। अब इतिहास में गोता लगाएंगे कि अपना बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मेडिसिन का अध्ययन करेंगे, लेकिन पूछा है तो चलिए ये यूपी पीसीएस वालों के लिए झलक है कि ऐसा प्रश्न आने वाला है, ठीक है ना। देखिए फतवा ए जहादारी दोस्तों ये जियाउद्दीन बर्नी की, बर्नी द्वारा लिखी गई है, फतवा ए जहादारी। अब देखिए ये दूसरा असुमेलित मैं बता रहा हूँ, खजैनुल फुतूह जो लिखा है ये अमीर खुसरो लिखा है, ये अलाउद्दीन खिलजी की वीरगाथा लिखा है दोस्तों, ठीक है ना, ये अलाउद्दीन खिलजी की वीरगाथा लिखा है इसमें, तो यही मैच्ड नहीं है तो आपका आंसर तो क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। लेकिन बाकी को भी देख लीजिए, फुतूह उस सलातीन, तो सलातीन जो लिखे हैं दोस्तों ईसामी ने लिखा है, ये भी करेक्टली मैच्ड है। और तारीख मुबारक शाहिद किसने लिखा है, याहयान बिन अहमद। तो जा, जहादारी जियाउद्दीन लिखे हैं और खजनुल फुतूह जो दोस्तों अमीर खुसरो और फुतूह उस सलातीन जो है ईसामी लिखे हैं और तारीख मुबारक शाही अहमद साहब लिखे हैं। आंसर आपका भी हो जाएगा। मैं इसको बता रहा हूँ कि आप लोग यूपी पीसीएस आर ओ आर ओ लोअर जो भी देने जा रहे हैं इसको जरूर देख लेंगे। देखिए इस प्रकार के प्रश्न आप बैठ करके रटेंगे तो नहीं, ठीक ना। चलिए आगे चलते हैं। तो देखिए ब्लू रिवोल्यूशन का संबंध जो दोस्तों फिश प्रोडक्शन से है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। आगे चलते हैं, ये देखिए on the basis of the union budget, देख रहे हैं कितना डीप जा करके पूछा है। On the basis of union budget 2001 to 22 arrange in increasing order of expenditure on on the following items, ठीक ना। तो दोस्तों एक चीज़ आप समझिए कि भारत सरकार का सबसे ज़्यादा पैसा ब्याज अदायगी में जाता है, इंटरेस्ट पेमेंट में, तो इंक्रीजिंग आर्डर, तो सबसे कम फिर उससे ज़्यादा फिर अंतिम में ज़्यादा, तो एक ही जगह दिया हुआ आपका इंक्रीजिंग आर्डर, तो इस प्रकार से आपका बी क्या हो गया दोस्तों यहाँ पर आंसर हो जाएगा। अब देखिए ये टोक्यो ओलंपिक में कितने कितने मेडल में दिए हैं, पूरा चार्ट ही आपसे पूछ लिया, ठीक है ना। तो भारत का टोक्यो टोक्यो ओलंपिक में दोस्तों मेडलों की संख्या कितनी थी, सात थी, इसमें से एक गोल्ड था नीरज चोपड़ा का और दो सिल्वर था और चार ब्रोंज था। इस प्रकार से आपका क्या हो जाएगा, बी आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो क्वेश्चन पूछने की प्रवृत्ति बदल रही है। अब देखिए बाद में जोड़ा गया अंश इस वाक्यांश के लिए एक शब्द है, ये हिंदी है। तो बाद में जोड़ा गया अंश के लिए दोस्तों परिशिष्ट शब्द होता है, परिशिष्ट, लेकिन परिशिष्ट विकल्प में नहीं दिया है तो इससे मिलता जुलता उत्क्षिप्त शब्द ऑप्शन सी आपका करेक्ट होगा।
परिचित परिशिष्ट शब्द दिया नहीं है। अब चलिए आगे चलते हैं। तो <clears throat> मैं चाह रहा हूं कि इसको जो दोस्तों बड़ा कर लिया जाए, बड़ा इसलिए कर लिया जाए कि हिंदी जो है थोड़ा सा आप एक एक क्वेश्चन देखें आराम से। चलिए अब देखिए, वह बालक सुंदर है, इस वाक्य में सुंदर शब्द है, तो सुंदर शब्द जो दोस्तों ये विधेय विशेषण है, ठीक है ना, विधेय विशेषण। वह बालक सुंदर है, इस वाक्य में सुंदर शब्द है विधेय विशेषण। पक्षी का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो पक्षी का दोस्तों विहग होता है, द्विज होता है, शकुनी होता है, लेकिन पिशुन नहीं होता है, आपसे नहीं पूछा है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बी आंसर, यहाँ पर सी आंसर। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए निषिद्ध शब्द का विलोम, निषिद्ध शब्द का विलोम जो होता है दोस्तों विहित होता है, ये सी आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या कारक निम्नलिखित में तत्सम शब्द है, तत्सम शब्द जो दोस्तों क्या है इसका बताइए। तो देखिए इसको अभी मैं बताता हूं आपको। तो दोस्तों ये पैंतीस नंबर क्वेश्चन जो देख रहे हैं, देखिए नक्षत्र से नखत होता है, टंकसाल से टकसाल होता है, लेकिन सकल और मैंद में हमको समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है ना। तो इसको आप लोग आंसर करिए, ये आप लोग के लिए होमवर्क छोड़ देते हैं, और हमको जब मिलेगा भाई गलत नहीं बताऊंगा, जितना बताऊंगा आपको सही बताऊंगा। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अब छत्तीस नंबर में देखिए, यह सुनकर मेरे होश उड़ गए, यही शुद्ध है, ठीक है ना, इसका क्या हो जाएगा डी। बाकी क्यों अशुद्ध है, स्वाधीनता पराधीनता दासता है, यहाँ पर सबके जगह पर सभी हो जाएगा। और दस बीस दस रुपये नहीं, पहले छोटी संख्या उसके बाद बड़ी संख्या, दस बीस रुपये, तो इस प्रकार से आपका डी हो जाएगा। अब देखिए विलोम की दृष्टि से अशुद्ध युग्म, तो देखिए ये दोनों जो दोस्तों होते हैं अज्ञ और अनभिज्ञ जो है ये समानार्थक हैं, तो यही आपका बी आंसर हो जाएगा, ये विलोम नहीं समानार्थक हैं। कांतार का पर्यायवाची हो जाएगा, कांतार शब्द का पर्यायवाची है जंगल का, यहाँ पर बी आंसर हो जाएगा। चलिए आगे आगे चलते हैं दोस्तों। देखिए कपर्दिका का तद्भव रूप होता है कौड़ी, ये हो जाएगा। आगे चलिए, इनमें से सरल शब्द का विलोम नहीं है, तो विलोम नहीं है तो देखिए सरल और विरल ये मैंने विलोम नहीं है, ठीक है ना। उस, उसके बाद सरल का वक्र होता है, कठिन होता है, कुटिल होता है, ये सब होता है, लेकिन विरल नहीं होगा। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों, फटाफट 170 क्वेश्चन देखने हैं, ठीक है ना। अब देखिए, वह स्त्री जो सूर्य भी न देख सके, तो इसका असूर्य पसा हो जाएगा, डी हो जाएगा। हंसना शब्द का विशेषण रूप है, तो इसका विशेषण जो होता है दोस्तों हंसोड़ होगा, सी हो जाएगा। पर्वत के ऊपर का समतल भूमि अधित्यका होगा और नीचे का होता है उपत्यका। तो यहाँ पर पर्वत के ऊपर की समतल भूमि अधित्यका हो जाएगा। देखिए, उच्चरित शब्द का विशेष रूप है उच्चारण, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से शुद्ध बर्तनी का शब्द है सहस्र, बी आंसर होगा आपका यहाँ पर। इनमें से सरस्वती का पर्यायवाची शब्द है तो महाश्वेता है, डी होगा। इनमें से तद्भव शब्द है तो पलंग जो होगा दोस्तों आपका तद्भव होगा, क्यों कि इसका तत्सम होता है दोस्तों पर्यक, पर्यक से पलंग होता है। अशुद्ध बर्तनी वाला शब्द चुनिए, तो अशुद्ध देखिए दोस्तों उज्जवल में दोनों ज आधा होता है, उज्जवल में दोनों ज होता है दोस्तों आधा होता है। अब देखिए पहचान शब्द का तत्सम रूप, तो पहचान शब्द का तत्सम जो होता है दोस्तों प्रत्यभिज्ञान, डी होगा। पहचान शब्द का तत्सम रूप है प्रत्यभिज्ञान। चिरंतन का सही विलोम शब्द है नश्वर, बी हो जाएगा। चिरंतन का नश्वर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अब देखिए यहाँ से साइंस के क्वेश्चन आएंगे तो हम लोग फिर इसको कर लेते हैं ताकि पूरा दिखाए। अब देखिए थायमीन की डेफिशिएंसी से दोस्तों बेरी बेरी नामक रोग होता है, ठीक है ना, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। हंड्रेड डेज ऑफ कफ जो दोस्तों इसको पर्टुसिस को कहते हैं, इसमें डी हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर मिलाया गया है, इसमें ऑप्शन ए आपका करेक्ट होगा, ठीक है ना। मैंने इसको मिला करके देख लिया है, आप इसको देख लेंगे, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और चौवन में होगा दोस्तों हेलिकल स्टेज, ऑप्शन बी।
और देखिए पचपन में होगा फॉल्स परसेप्शन हलूसिनेशन, सी हो जाएगा। और छप्पन में हो, हो, होगा दोस्तों अपगार स्कोर, जो ब्लड प्रेशर को मैंने इसके देख अपगार स्कोर निम्नलिखित में से कौन सा पैरामीटर सम्मिलित नहीं किया जाता, तो ब्लड प्रेशर बी हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर 57 में दोस्तों ऑप्शन बी करेक्ट होगा। देखिए एक्सेसिव साउंड से क्या होता है, आपका एकाग्रता में कमी आती है, ठीक है ना, तो बी फर्स्ट दो जगह दिया हुआ है। और हाई प्रेशर अंडर वाटर, इसको दोस्तों कैसन रोग इसको कहते हैं, तो <clears throat> ये फोर हो जाएगा। इस प्रकार से आपका आंसर क्या होगा दोस्तों, बी होगा, ठीक है ना। इसको वीडियो को पास करके देख करके रोक करके समझ लेंगे आप लोग। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए ये बच्चों में वृद्धि के बारे में दिया हुआ है, इसमें ऑप्शन सी करेक्ट होगा, ठीक है ना। Growth and development proceeds in cepha cephalo caudal direction, तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा दोस्तों। इसको मैं अच्छे से देख लिया हूँ और ये है कि एक एक ठो को पढ़ने पढ़ेंगे तो ज़्यादा समय लगेगा, आप लोग मिला करके अपना आंसर देखिए। Medical termination of pregnancy act was passed in India, कब पास हुआ था दोस्तों, उन्नीस सौ इकहत्तर में पास हुआ था। अब देखिए anti psycho psychotric drug psychotic drug होगा दोस्तों, इसका बी करेक्ट होगा। Which of the following drug cause extra pyramidal symptoms and as side effect, तो एंटी साइकोटिक ड्रग होगा। चलिए आगे चलते हैं। और इसमें जो होगा दोस्तों रक्त स्राव रोधी जो होगा विटामिन के होता है। आरटीपीसीआर जो आप देख रहे हैं कि आरटीपीसीआर कोरोना में टेस्ट हो रहा है ना, तो यहाँ पर बी हो जाएगा, इसका फुल फॉर्म हो जाएगा reverse transcriptase polymerase chain reaction. अब देखिए ये बताया है बुद्धि का स्तर और आईक्यू सीमा, इसमें जो दोस्तों सी मिला करके सही आ रहा है, ठीक है ना, मिलाने पर सी सही आ रहा है, इसको आप लोग देख लेंगे। चलिए हम लोग आगे चलते हैं। Which part of the uterus, इसका सी हो जाएगा। और पैंसठ का हो जाएगा दोस्तों बी। समय थोड़ा सा कम है, कहीं हमको निकलना है, इसलिए मैं आपको जल्दी जल्दी बता रहा हूँ। इसका भी डी हो जाएगा और सड़सठ का भी डी हो जाएगा। अड़सठ का दोस्तों डी होगा।
उनहत्तर का ए हो जाएगा, सत्तर का ए होगा, इकहत्तर का होगा दोस्तों डी। पॉपुलेशन एक्सप्लोजन का धर्म से कोई लेना देना नहीं है। और इसका हो जाएगा दोस्तों बी, यहाँ पर हो जाएगा सी। आप लोग मिला करके अपना आंसर देंगे और इसमें डी हो जाएगा, इसमें सी हो जाएगा। मैं आपको मैंने कोशिश किया था कि पूरा डिटेल से बनाऊं, लेकिन अभी समय की थोड़ी कमी हो, ठीक है ना। अभी आप लोग इसको मिला लीजिए, फिर हम लोग इसको कभी चर्चा कर लेंगे। यहाँ पर भी सी हो जाएगा, यहाँ पर सी हो जाएगा, यहाँ पर भी सी होगा। Delete emails are stored in trash, B हो जाएगा, सी बी सी हो जाएगा, और इसमें भी दोस्तों सी होगा, यहाँ पर भी सी हो जाएगा। छियासी का होगा डी, सतासी का बी, अट्ठासी का होगा दोस्तों सी, नवासी का हो जाएगा एट्टी नाइन का सी, और नाइन्टी का हो जाएगा दोस्तों ए। यहाँ पर बी हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा बी, तिरानवे का हो जाएगा बी ओ डी होता है तो आपका बी आंसर होगा। यहाँ पर ए हो जाएगा चौरानवे का, पंचानवे का ए हो जाएगा। समय की कमी के कारण मैं आपको व्याख्या नहीं बता पा रहा हूँ दोस्तों, इसको नहीं तो एक एक को मैं चेक किया था, ठीक है ना। ए हो जाएगा, संतानवे का सी हो जाएगा, अंठानवे का बी हो जाएगा, निन्यानवे का भी सी होगा, और सौ का होगा डी, एक सौ एक का होगा ए, यहाँ पर होगा डी, यहाँ पर होगा ए, एक सौ चार का ए, पाँच का ए, और छः का हो जाएगा दोस्तों, ये मैचिंग वाला क्वेश्चन है तो ये हो जाएगा डी। चलिए आगे चलते हैं।
107 का होगा दोस्तों ए, और 108 का डी हो जाएगा। ये डब्ल्यू एच ओ की वेबसाइट से मिलाया हुआ है, ठीक है ना, वहाँ पर आप जा कर के देख सकते हैं, ये दिया हुआ है। और इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसमें जो दोस्तों डाउट है ये सभी हैं, ठीक है ना। 109 में जो दिया हुआ है the most important indicator of faecal pollution of water is, तो ये सभी है। तो <clears throat> ये डब्ल्यू एच ओ की वेबसाइट पर सभी दिया हुआ है, इसमें आप लोग बताएंगे, मुझे तो डाउट है। और 110 का सी हो जाएगा दोस्तों, 111 का हो जाएगा डी, 112 का होगा बी। और <clears throat> इसमें देखिए एक डबडा करके ट्रिक काम करता है, ठीक है ना। 113 में डी होगा, लेकिन डबडा डबडा करके ट्रिक काम करता है, मैंने याद करने में हेल्प करता है। 114 का बी हो जाएगा। ये होता है 75, लेकिन 75 ऑप्शन में दिया नहीं है दोस्तों, तो 85 ही करेंगे। और ये सी हो जाएगा, ये होगा सी। बार बार हिलना नहीं चाहिए। आप जैसे मान लीजिए कि कहीं आपका हड्डी उड्डी टूट जाए और बार बार हिलेगा तो जुड़ेगा कैसे, तो इसीलिए प्लास्टर कर दिया जाता है। 117 का बी हो जाएगा, 118 का डी होगा दोस्तों। चलिए 119 का बी होगा, 120 का सी हो जाएगा। और देखिए रेड कलर्ड और रेफामिसिन, रेफामिपी, रेफाम्पिसिन, तो आर आर से ये बैठता है, ठीक है ना, ये बी आपका आंसर हो जाएगा। 122 का होगा बेटामार, मार्जिन और बैटल, ठीक है ना। तो यहाँ पर ए आंसर होगा, बेटा मार करके याद किया जाता है इसको, मैंने याद करने में हेल्प करता है। 123 का हो जाएगा दोस्तों ए, 124 का हो जाएगा डी। जिप फाइल, आप जानते हैं कि ये बड़ी फाइल को छो, छोटे स्थान पर रखने के लिए जिप फाइल में कन्वर्ट किया जाता है। और 125 का हो जाएगा सी। 126 का स्वास्थ्य दिवस आप जानते हैं कि 7 अप्रैल को मनाया जाता है। और देखिए इसमें होता है पहले, फिर एक महीने बाद, फिर छः महीने बाद, तो आपका डी आंसर होगा।
और 128 का भी डी हो जाएगा दोस्तों। एक सौ उनतीस का सी होगा इसमें स्मॉल इंटेस्टाइन। और एप्पल मोबाइल में दोस्तों की लागर होता है, जैसा लैपटॉप में होता है, सिंपल मोबाइलों में की लागर नहीं होता है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट होगा। इकतीस का बी बी होगा दोस्तों। एक सौ इकतीस का अल्जाइमर रोग का मुख्य लक्षण क्या है? रिसेंट मेमोरी लॉस हो जाता है। और बत्तीस का सी, तैंतीस का ए, चौंतीस का हो जाएगा डी, पैंतीस का होगा दोस्तों ए, छत्तीस देखिए पास्को एक्ट आया था 2012 में, बी हो जाएगा। और सैंतीस जो होगा दोस्तों इसका भी बी होगा। अड़तीस का B, penis, glans of penis, तो इसमें दोस्तों बी आंसर हो जाएगा। और थर्टी नाइन का होगा सी, यहाँ पर लोअर ना होकर के अपर होना चाहिए। 140 का हो जाता है दोस्तों बी, 141 का डी होगा। और बयालीस का हो गया डी, तिरालीस का डी। देखिए एग्रीकल्चर ओरिएंटेड सोसाइटी जो होती है दोस्तों ये रूरल, रूरल होता है। और 144 का बी हो जाएगा, 145 का डी होगा आंसर, ठीक है ना। इसको मैं अच्छे से मिलाया हूँ लेकिन समय की कमी के कारण मैं आपको बता नहीं पा रहा हूँ, अभी कहीं निकलना है। और एक सौ सैंतालीस का ए हो जाएगा दोस्तों, 148 का भी ए हो जाएगा। कंगारू मदर आप जानते हैं ना, कंगारू मदर केयर, केएमसी का मतलब वही होता है। उनचास का सी हो जाएगा क्लास्ट्रोफोबिया। और 150 का ए हो जाएगा, इसका हो जाएगा डी, इसका भी हो जाएगा डी, दमन। और वो सर्वदाता होता है, यूनिवर्सल डोनर होता है, डी हो जाएगा, इसमें हो जाएगा सी। और 155 में हो जाएगा दोस्तों बी। देखिए यही आपका आंसर होगा सी वाला, मैग्नीशियम सल्फेट। इंडिया कम्स किसके अंदर? साउथ ईस्ट रीजन के अंतर्गत आता है, साउथ ईस्ट एशिया रीजन के अंतर्गत, डी हो जाएगा।
यहाँ पर होगा बी, और उनसठ का भी ए हो जाएगा दोस्तों। साठ का देखिए आरबीसी का लाइफ साइकिल होता है एक सौ बीस दिन, सी हो जाएगा। और एक सौ इकसठ का हो जाएगा बी, बासठ का हो जाएगा सी। और देखिए दोस्तों ये सी डी फोर काउंट देखा जाता है, अगर 200 सेल्स पर मिलीमीटर पर क्यूबिक मिलीमीटर हो जाएगा तो उसमें क्या हो जाता है दोस्तों, ये आपका एड्स माने मान लिया जाता है, तो ये डी होगा। और ये साइकोलॉजी होता है। इसमें देखिए दोस्तों <clears throat> ये पूछ रहा है तो देखिए ये प्रोडक्शन की बात कर रहा है। ऑक्सीटोसिन जो होता है दो, ये पशुओं को सुई लगा करके दूध निकाला जाता है, तो ये निकालने वाला है, ठीक है ना। तो आपका आंसर यहाँ पर क्या होगा, बी होगा। प्रोलैक्टिन छाछठ का हो जाएगा दोस्तों सी। सड़सठ का देखिए मिलाया गया है, इसका ऑप्शन ए होगा, ठीक है ना। बढ़िया से इसको मिला करके देखा गया है, आप देख लेंगे। समय न होने के कारण मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हूँ। हेपेटाइटिस बी ये डी हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों बासिली जो वायरस है ये ट्यूबरकुलोसिस वाला है, ठीक है ना, तो सी हो जाएगा। अब इस सत्तर का हो जाएगा दोस्तों बी। इसमें देखिए दोस्तों मोर देन फिफ्टी मिनट अगर बढ़ जाता है, फिफ्टी से पर मिनट ज़्यादा बढ़ जाता है तो बच्चों में इसको निमोनिया मान लिया जाता है। ये रहा दोस्तों आज का प्रश्न, और आशा करते हैं कि अच्छा लगा होगा आपको। और दोस्तों जो गलत होगा उसको आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, फिर उसको इंडिकेट कर पिन बॉक्स में पिन कमेंट में डाल दिया जाएगा ताकि आ, सभी को सूचित हो जाए। और सभी लोग अपना मिला मिला करके आंसर बताइए। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक करके शेयर कर सकते हैं ताकि आपके दूसरे मित्र तक में पहुंचे। आपका लाइक और सब्सक्राइब ही हमारे टीम और हमको मोटिवेशन का काम करता है। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।